तो यार she Hulk का फर्स्ट ऑफिशियल ट्रेलर रिलीज कर दिया गया है एंड हमें यहाँ प्रॉपर लुक मिलता है She Hulk, Professor Hulk and Abomination का। एंड साथ ही ये भी ऑफिशियली कंफर्म कर दिया गया कि इस नाइन एपिसोड की सीरीज में हमें वोंग भी दिखने वाला है। इसी के साथ ऐसी और भी कई सारे छोटे हिडन डिटेल्स हैं, इसलिए चलो इसके ब्रेकडाउन में हम लोग डुबकी लगाते हैं। Like most of the trailer, इस ट्रेलर के फर्स्ट शॉट में ही रिवील कर दिया जाता है कि इसकी स्टोरी किस लोकेशन की है। इन सारे बिल्डिंग्स को ही देखकर साफ पता चल जाता है कि she Hulk का प्लॉट लॉस एंजलिस में होगा। इसी के साथ हमें ब्रूस बैनर का वॉइस ओवर मिलता है एंड ऑब्वियसली उसकी बातों से ही पता चलता है कि वो सुपर हीरो होने का मीनिंग, उसका वैल्यू जेनिफर वॉल्टर्स को समझा रहा है। इसी वॉइस ओवर के साथ हमें कुछ शॉट्स भी दिखाए जाते हैं, जिसमें सबसे पहले कुछ लोग हाईटेक गन्स एंड आर्मर्स के साथ दिखते हैं। एंड मुझे लगता है कि इनके पास जो भी है वो स्टार्क टेक से कनेक्टेड होगा। रीजन ये कि डिज्नी प्लस की एक सीरीज भी आने वाली है आर्मर वॉर्स, जिसका प्लॉट टोनी स्टार्क के बनाए हुए टेक्नोलॉजीज के अराउंड होगा। तो हाँ, स्लोली ये लोग उसको भी सेटअप करेंगे ही, जिसके लिए वो लोग ऐसा दिखा सकते हैं कि टोनी के बनाए हुए टेक ब्लैक मार्केट में पहुंच चुके हैं एंड साथ ही गलत लोगों के हाथ में भी। और साथ ही ऐसा भी हो सकता है कि ये सारे हाईटेक पुलिस वाले हो जो कि स्टार्क टेक का यूज कर रहे हैं। ऑब्वियसली स्टार्क के बनाए हुए टेक्नोलॉजीज का यूज गवर्नमेंट तो कर ही सकती है। यहीं पे हमें एक पार्टी में अटैक होते दिखाया जाता है, गुंडों का एक ग्रुप दिखाया जाता है एंड एक कार एक्सीडेंट भी। अब इससे मुझे ऐसा फील हुआ कि जैसा कॉमिक बुक्स में हुआ था वैसे ही कुछ यहाँ भी दिखाया जा सकता है। ऑब्वियसली सब जानना चाहते हैं कि ब्रूस बैनर की cousin Jennifer Walters She Hulk कैसे बन जाती है। तो अगर कॉमिक बुक्स के पन्नों को पलटें तो पता चलता है कि कुछ गुंडों ने जेनिफर वॉल्टर्स को गोली मार दी थी, जिसके बाद ब्रूस ने अपना ब्लड इसे दिया था, जिससे कि ऑब्वियसली वो हल्क में ट्रांसफॉर्म हो गई। तो हाँ, हो सकता है ये वही गुंडे हो, इस पार्टी में जेनिफर घायल हुई हो, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि जेनिफर का कार एक्सीडेंट हुआ हो। टू बी ऑनेस्ट, जितना ट्रेलर में दिखाया गया है उससे गेस कर पाना बहुत मुश्किल है। आगे हमें जेनिफर वॉल्टर्स का प्रॉपर इंट्रोडक्शन मिलता है जो कि वो खुद देती है। अब इफ आपको पता नहीं तो कॉमिक बुक्स की ही तरह ये कैरेक्टर यहाँ फोर्थ वॉल ब्रेक करेगी। फोर्थ वॉल ब्रेक करने का मतलब होता है कि ऑडियंस से बात करना। जैसे डेडपुल स्टोरी चलते चलते ऑडियंस से बात करने लगता है, वैसे ही कुछ हमें यहाँ सीरीज में देखने को भी मिलेगा। वैसे जब वो अपने फ्रेंड को मेंशन करती है तो हम इस कैरेक्टर को देखते हैं एंड सीरीज में इसका नाम है अमीलिया। अब कॉमिक बुक्स में इस नाम के दो कैरेक्टर हैं, Amelia Weatherly and Amelia Watt, जिसमें से अमीलिया what एक इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है जो थी तो एक म्यूटेंट, बट उसके होम टाउन में जब म्यूटेंट्स को हेट मिलने लगा तो वो इंडिया मूव कर जाती है। तो let's see क्या ये कैरेक्टर कॉमिक पे बेस्ड होगी या कोई ऐसी ही रैंडम नाम दे दिया गया। Then इसके बाद हम इस कैरेक्टर को देखते हैं जो कि ऑब्वियसली जेनिफर का फ्रेंड एंड कलीग होगा। आप पीछे स्क्रीन पे देख सकते हो कि जी एल के एच लिखा है। अब इसका फुल फॉर्म है Goodman Leiber Kurtzberg and Holloway law firm, जिसके लिए जेनिफर काम करती है। वैसे आपने ये भी नोटिस किया होगा कि इसी सिमिलर फॉन्ट में, इसी स्टाइल में she Hulk का पिछला लोगो था, जिसे इस ट्रेलर में फिर से चेंज कर दिया गया। Then आता है ये शॉट जहां जेनिफर अपने फ्रेंड के साथ है, बट if आप पीछे नोटिस करोगे तो यहाँ फोटो है ब्रिटिश म्यूजियम का एंड यही म्यूजियम हमें रिसेंटली Moon knight के सीरीज में दिखाया गया था। भाई स्टीवन यही काम करता था। तो हाँ, ऐसे छोटे मोटे ईस्टर एग से जैसे ये लोग सीरीज को कनेक्ट करते हैं, सही में मजा आ जाता है। Then हमें ये बिल्डिंग दिखाई जाती है एंड I guess इस लोकेशन पे सुपर ह्यूमंस बेसिकली सुपर विलन्स को रखा जाता होगा, जिसके लिए आगे रिवील भी होता है कि G L K H law firm में super human law division start किया गया है। बेसिकली ऐसा डिवीजन जिसमें सुपर विलन्स होंगे या सुपर हीरोज होंगे एंड उनके लिए केस लड़ा जाएगा। यहाँ जेनिफर को इस डिवीजन का लीड बना दिया जाता है, जिसके बाद उसे अबोमिनेशन के केस में असाइन कर दिया जाता है। अब पहले थोड़ा इन सब पे डिटेल में बात करते हैं। अगर अबोमिनेशन पे आए तो इस कैरेक्टर को हमने फर्स्ट टाइम इनक्रेडिबल हल्क में देखा था, जिसके बाद इस कैरेक्टर को जनरल रॉस ने कैप्चर करके रखा था। Then Shang-Chi में वोंग के साथ इस कैरेक्टर का कैमियो हुआ एंड वहां भी आप साफ देख सकते हो कि वोंग इसी प्रिजन में उसको पोर्टल बनाकर ले जाता है, which means कि वोंग इस कैरेक्टर को जेल से अंदर बाहर करवाते रहता है इलीगल फाइट्स के लिए या फिर अपने किसी काम के लिए। By the way officially confirm कर दिया गया है कि सीरीज में भी हमें वोंग दिखेगा। Then आते हैं सुपर ह्यूमन लॉ डिवीजन पे, जिसको कि जेनिफर वॉल्टर्स लीड कर रही है। तो अगर आपको नो वे होम याद होगा तो वहां भी जब पीटर की आइडेंटिटी सबको रिवील हो गई थी तो उसको रिप्रेजेंट करने के लिए मैट मर्डॉक आया था। ऑब्वियसली उस केस में भी मैट एक सुपर ह्यूमन को रिप्रेजेंट कर रहा था एंड if अभी Nelson and Murdock law firm MCU में नहीं है तो हो सकता है कि मैट भी सेम डिवीजन में काम करता हो। वैसे इस सीरीज में Daredevil के अपीयरेंस का भी रूमर है कि भाई वो भी यहाँ दिख सकता है, बट मुझे चांसेस बहुत कम लगते हैं। इस शॉट में आप एक सिक्योरिटी गार्ड के नेम टैग फॉली को देख सकते हो एंड I guess ये रेफरेंस होगा एन फॉली का, जो कि इस सीरीज की कॉस्ट्यूम डिजाइनर हैं। मार्वल वाले अपने शोज एंड मूवीज में क्रू मेंबर्स के नाम ऐसे ही डालते रहते हैं। भाई इस ट्रेलर में तो केविन फाइगी का नाम भी डाला है, कहाँ पे ये जानना है तो एंड तक वीडियो देखना।
ओके।
आगे का एक पूरा sequence Hulk and she Hulk का है, जहां बेसिकली ब्रूस उसे एंगर पे कंट्रोल करने, मेडिटेशन करने, she Hulk में ट्रांसफॉर्म होने, ये सब की ट्रेनिंग दे रहा है। एक शॉट में वो कोई रिमोट आइलैंड पे भी जाते हैं। ऑब्वियसली सिविलियन के बीच आप हल्क बनने की प्रैक्टिस नहीं कर सकते। वैसे इस वाले शॉट में हल्क के टी शर्ट पे अगर ध्यान दोगे तो मुझे तो ये एग्जैक्टली शील्ड के लोगों की तरह लगा, मतलब उससे काफी ज्यादा सिमिलर है। Then एक और बात नोटिस करने लायक है कि हल्क का हाथ पूरी तरह से रिकवर हो गया है। एंड गेम में स्नैप करने से उसका हाथ डैमेज हुआ था एंड then Shang-Chi के पोस्ट क्रेडिट में उसका हाथ डैमेज ही था। और हाँ, शांगची में वो अपने ह्यूमन फॉर्म में भी था एंड इवन इस सीरीज के फर्स्ट टीजर में भी। तो फॉर श्योर प्रोफेसर हल्क से वो ब्रूस बैनर में भी ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। बस होप्स हो कि हमें वर्ल्ड वार हल्क ना सही, एटलीस्ट पुराना वाला गुस्से से भरा हुआ हल्क फिर से मिल जाए। इसके बाद कुछ शॉट्स में हमें जेनिफर को स्ट्रगल करते दिखाया जाता है कि कैसे वो she Hulk नहीं बनना चाहती थी एंड नॉर्मल लॉयर रहना चाहती थी जिसे कोई नोटिस ना करे, but in the end for sure वो अपने इस न्यू आइडेंटिटी को एक्सेप्ट कर लेती है। वैसे यहाँ ये शॉट इंपॉर्टेंट है जिसमें आप इस बंदे के हेलमेट पे किसी तरह का ग्लो देख सकते हो, जो कि ऑब्वियसली किसी तरह के सुपर पावर्ड विलन का हिंट देता है। एंड I guess वो टाइटेनिया होगी, जिसपे मैं थोड़ी देर में आता हूँ। आगे जब उसको बोला जाता है कि वो एक अवेंजर बन सकती है, जिसपे she Hulk रिस्पॉन्ड करती है कि वो बस billionaire, narcissist and adult orphan के लिए है। और सही में ये सुनना फनी है क्योंकि टोनी स्टार्क को एग्जैक्टली इसी डेफिनेशन के साथ स्टैनली ने क्रिएट किया था। एंड आयरन मैन के फर्स्ट मूवी में भी टोनी स्टार्क को एक ऐसा ही कैरेक्टर दिखाया गया है जो कि बिलियनियर है, नार्सिसिस्ट है और साथ ही अडल्ट ऑर्फन भी। देन हमें यहाँ एक नया कैरेक्टर भी दिखता है, फ्रॉगमैन। कॉमिक बुक्स में ये कैरेक्टर एक सुपर हीरो था जिसके पास कोई सुपर पावर्स तो नहीं, बस एक फ्रॉग का कॉस्ट्यूम था जिसके हेल्प से वो जंप कर सकता है। लेकिन इसके पास है तो वो है डिटर्मिनेशन। कहीं भी कभी भी कोई भी क्राइम हो रहा होता था तो ये वहां पहुंचकर उसे रोकने की कोशिश करता था, जिसके चलते ये कैरेक्टर कई सारे सुपर हीरोज के साथ काम कर चुका है, इंक्लूडिंग डिफेंडर्स, स्पाइडरमैन और इवन आयरन मैन। तो लेट्स सी इस सीरीज में इस कैरेक्टर का कैसे यूज किया जाता है। देन हमें फर्स्ट लुक मिलता है मेन विलेन टाइटेनिया का। तो अगर इस कैरेक्टर की कॉमिक बुक ओरिजिन देखें तो कह सकते हो कि इसको बचपन से ही सुपर हीरोज की तरह पॉपुलैरिटी चाहिए थी, बट ऑब्वियसली सब सुपर हीरोज तो बन नहीं सकते, तो एक तरह से टाइटेनिया में सुपर हीरोज को लेकर हेट पैदा हो गया। लेटर जब ये डॉक्टर डूम से मिली तो उसने एक एलियन टेक्नोलॉजी का यूज करके इसको सुपर पावर्स दे दिए, but I don't think so कि यही सेम स्टोरी लाइन सीरीज में भी यूज किया जाएगा। ऑब्वियसली इसके सुपर पावर्स को थोड़ा डिफरेंट रखना होगा। देन एज ऑलवेज ट्रेलर का एंड होता है एक फनी सीन के साथ, जहां she Hulk एक डेटिंग ऐप चला रही है। आप क्लियरली देख सकते हो कि वो ये ऐप अपने she Hulk वाली आइडेंटिटी के साथ यूज कर रही है। एंड यहाँ आपने नोटिस भी किया होगा कि एक बंदे का नाम केविन है। देन हमें दिखता है ये कैरेक्टर, इफ आप डब्ल्यू डब्ल्यू ई देखते होगे तो इसे तुरंत पहचान गए होगे। ये है डेविड ओटंगा, जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई एनएक्सटी में आते थे एंड नेक्सस टीम के मेंबर थे। वैसे फन फैक्ट, मैंने इन्हें इसलिए पहचान लिया क्योंकि सुपर हीरोज पे कंटेंट बनाने से पहले मैं डब्ल्यू डब्ल्यू ई का कंटेंट बनाता था और भाई मैं उसका एक एपिसोड भी मिस नहीं करता था। तो यार ये था मेरा ब्रेकडाउन she Hulk के ट्रेलर का। इफ मुझसे कुछ मिस हो गया हो तो कमेंट में जरूर बता देना, मैं पिन कर दूंगा। एंड होप सो कि ब्रेकडाउन पसंद आया होगा। इफ हाँ तो लाइक करना, शेयर करना एंड जाने से पहले चैनल सब्सक्राइब करके जाना। डॉक्टर ऑक्टोपस की कॉमिक बुक स्टोरी जानने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें एंड ग्रीन गॉब्लिन की कॉमिक बुक स्टोरी जानने के लिए नीचे वाली। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then be desi, be nerd.